नमस्ते बच्चों, हिंदी व्याकरण का आज हम शुरू करेंगे पाठ दो। पाठ दो का नाम है वर्ण शब्द वाक्य। सबसे पहले हम पढ़ेंगे वर्ण। वर्ण वर्ण को अंग्रेजी में लेटर कहते हैं। भाषा की सबसे छोटी ध्वनि या इकाई को वर्ण या अक्षर कहते हैं, यथा क, अ आदि। वर्णमाला, वर्णों के व्यवस्थित एवं क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर, जिन वर्णों का उच्चारण अन्य वर्ण की सहायता के बिना होता है उन्हें स्वर कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में ग्यारह स्वर होते हैं। ये निम्नलिखित हैं: ए, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। अयोगवाह, वर्णमाला में अंग, अनुस्वार और अह विसर्ग अयोगवाह कहलाते हैं। मात्रा, स्वर के बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं। इनका प्रयोग व्यंजन के साथ होता है। हिंदी में ग्यारह हिंदी में दस मात्राएं होती हैं। स्वर और उनकी मात्राएं। ए की कोई मात्रा नहीं है, ये किसी भी वर्ण को पूरा करने के काम आता है, जैसे कि क। दूसरा आ, इसकी मात्रा आपको दिखाई दे रही होगी, यह क में लगकर बना है का। छोटी ई, छोटी ई की मात्रा वर्ण से पहले लगाई जाती है। बड़ी ई, बड़ी ई की मात्रा वर्ण के बाद में लगाई जाती है। छोटा ऊ वर्ण के नीचे की तरफ लगाई जाती है। बड़ा ऊ वर्ण के नीचे की तरफ उल्टी लगाई जाती है। री वर्ण के नीचे सी के आकार की बनाई जाती है। ए वर्ण के ऊपर बनाई जाती है। आई, आई की मात्रा किसी भी वर्ण के ऊपर दो लगाई जाती है, जैसे कि यहाँ दिखा दिखाया गया है। दसवां है ओ, ओ की मात्रा क के ऊपर लगाई गई है जो को बना है। औ की मात्रा क के ऊपर लगने के बाद बना है कौ। देखिए व्यंजन, जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है उन्हें व्यंजन कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में तैंतीस व्यंजन होते हैं। व्यंजन क वर्ग क ख ग घ अंग, च वर्ग च छ ज झ य, ट वर्ग ट ठ ड ढ ण, त वर्ग त थ द ध न, प वर्ग प फ ब भ म। अंतस्थ व्यंजन य र ल व। ऊष्म व्यंजन श स श ह। इस प्रकार हिंदी वर्णमाला में कुल ग्यारह स्वर और तैंतीस व्यंजन होते हैं और कुल वर्ण चौवालीस होते हैं। धन्यवाद।